यालोओ फ्रेंड्स वेलुकम टूइंगघर आज हम बात करेंगे काफी सरे इस वीडियो में है तिंद महाईने से जो भी स्टक के वारे में हमने चर्चा किया है और जिसका भी अभी तक टार्गेट प्राइस हमारा आचीव नहीं हुआ है हमारा पॉटफोलियो में अभी है लेकिन उसमें लॉस में है तो वह स्टक हमें अब करना चाहिए तो अभी वीडियो में आखिर तक बने रही है हर एक स्टक के बारे में मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा अगर आपके पूर्फ़ो बिट्वियो जरूर रहेगा क्योंकि आप काफी दिन से वीडियो देख रहे हैं तो आप हमारा फैमिली के साथ में जुड़े हुए हैं मुझे जहां तक लग रहा है कि आपके पास में जरूर रहे आप आखिर में वीडियो में देखते रहें तो आपको पता चलेगा क्यों बोल रहा हूं कि यह सारे स्टॉक को सेल नहीं करना इसका रिजन भी में आपको बताऊंगा ठीक है फ्रेंट्स चले बिडियो स्टार्ट करते हैं जो पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे अमर ले सकते हैं यहां पर लिया है अभी उच्छी रेंज पर हम घुम रहे हैं तो मतलब हमारा टर्गेट प्रेस आची भी नहीं हुआ है अभी मैं बिल्कुल मानता हूं कि यह चीज़ बोलने में कोई कोई संकोच नहीं आ रहा है क्योंकि जहां पर हम लॉज में है तो जो जैन सब्सक्राइब करें तो हम क्या करेंगे आपका मन में जरूर सब्सक्राइब करूँगा कि अगर एक वीडियो में उसका आंसर देने के लिए ठीक आपका सब्सक्राइब रहना चाहिए अगर आप stock market में newly एंटर किये हैं trading कर रहे हैं मतलब swing trade कर रहे हैं या तो फिर investment कर रहे हैं आपका मन में जो भी सवाल है हर एक सवाल मेरे लिए important है मैं आपको जरूर कोशिज करूँगा हर एक सवाल का reply देने के लिए ठीक है चले वीडियो करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले हैं आपको जरूर बताना चाहूंगा अगर आपका पोटफुलिय में कोई भी स्टॉक है आप यहां से भी देख सकते हैं जो भी उसका टार्गेट पैस हमने बात किये हैं तो टार्गेट पैस कौन सा प्राइस पर निकलना है और कहां यहां पर एंट्री लेना है वह जरूर देख लिए जहां पर एंट्री लेना है मैं बताया हूं उसका निच्चे अगर स्टॉक प्राइस चल रहा है बिल्कुल बेफिकर ले सकते हैं कोई एक रिजल्ट की बेस पर हम बिल्कुल वह स्टॉक को इग्नॉर करेंगे सा कोई करूंगा वीडियो बना के आपको बता हूं कि सब्सक्रेंगे मैं आपको बताऊंगा फ्रेंट्स अभी देखी हैं मैं क्यों लोस में लног किई यहां दिखे काफी दिन से चल रहा है उगर हम देखेंगे यह। स्टॉक का अगर यहां पर all time है से देखेंगे अभी थाटी-टू पर्सें करेक्शन पर पर ईंपर करने के बाद में अभी यह स्टॉक में अभी तक टार्गेट नहीं हो यहां पर लेकिन फिर भी हमारा स्टॉक का अभी तक नहीं गया तो आपका मन में भी जरूरे सवल रहा होगा अपने तो बता दिया लेकिन इस टॉक में हमारा टार्गेट प्राइस आची भी नहीं हुआ जी अभी इसमें अपरेटर एंट्री करेंगे बड़ा इंस्से पहले पोजिशन लेके बैठना है ठीके किसी भी वक्त बड़े बड़े इंवेस्टर करेंगी स्टॉक प्राइस आल्टाइम हाईप घाए गाई कोई सक नहीं हमें ठीके ग्यारहजर क्रोट का मार्केट क्या पी इसका रोसी दिखी टूंटीवान का रोसी है जहां पर हम 15 के अभब कारेश को हम सिलेक करते हैं उसी स्टॉक में इंट्री लेंगे और सेकेंड क्राइटरी होता है डेट कंपनी का उपर ज्यादा है कि नहीं अगर 0.5 से डेट अगर ज ज्यादा है यहां पर वान पॉइंट 0 डेट लेकिन यह जो यह जो कंपनी नहीं यहां पर इन्वेस्ट में भी बढ़ रहा है यहांपर एक्स्पेंशन बहुत ज्यादा है तो इसी लिए यहां पर है लेकिन अमर रजा बैटर में दिख्ए डेट फ्री कंपनी है लिखारतबाबर हो अपने ईहां पर कुछ हैं छफटाइम की अगर देखेंगे की कितना परसंट करेक्शन दिखिए अगर देखते हैं इसका ऑलड टाइम ह问 है Commons हई से अभी 39% परसंट करेक्शन पे दर क्या लगता है यह इसट्ञार पर नहीं जाएगा जूरूड जाएगा जारूर जाएगा जिसे हिसाब से अभी मार्केट लीडर है ठीके ना अगर आप कोई भी भी करीते हैं उहां पर अम्हण्य वेटरी का कम होता है तो अहां पर अमग्य जाँ कि बढ़ी आसा सेग्मेंट में अभी चल रहा है तो कोई प्रोब्लेम नहीं मार्केट लिटर कंपनी है अगर इसी हिसाब से हम देखेंगे थोड़ा आप वेट किजिए इस्टक में जरूर इसमें आल टाइम हाई लगाने का बिलकुल पोटेंशाल है ठीक है अभी अगर आपको पता चलता है कि कहीं पर मोटर प्लेज जदा कर लिया तो चीज का हम मान सकते हैं अगर कोई एक स्टक में अगर देखेंगे तो को थोड़ा साम डर सकते हैं लेकिन यह सा स्टॉक में बिलकुल आपको आपको अबर मतलब बिलकुल लॉस में सेल करने की ज़रुरवत नहीं है इसमें बने रहे हैं नेक्स टॉक के बात करेंगे सिंफोनी आपको यहां पर में एंट्री का भी कॉल दिया था मैं आपको बताया था इस टॉक में अभी पोटेंशल बचा हुआ अभी ही यहां पर टाइम हाई तक भी जा सकता है जो की 2100 का प्राइस है लेकिन अगर हम देखेंगे तो यह जो प्राइस ना आपको इजी लिए अचीव हो सकता है इसके लिए बिल्कुल कीजिए शिक्स मॉंस में मुझे लगता है त्री मॉंस में इसका टर्गेट अचीव हो सकता है जो कि 39 परसंटेज का ग्यान अभी बचा हुआ है ठीक है इस लेकिन फिर भी आपने एंट्री ले सकते हैं कोई भी प्रोब्लेम नहीं हुआ है यहां पर आप इजली देख सकते हैं आप स्क्रीनर में ओपन कीजिए फ्रेंस स्क्रीनर में जब ओपन करेंगे आप इमिडियेटली यहां पे सर्च में जाके अपना डाटा बगरा खुद şartारा वान शनाए लिए उसके भाद में लेकिन आपको इसका डीटेल से करते हैं उसको चेक करना है तो किसे करते हैं उसका बीडियो करते हैं यहां पे यहाँ जाने के बाद में कि एक रेक्राइखाइदो करेंगे टिक करने के यहां पर प्रमटर प्रम पर से लेक्ट किया हूं आप उसी साफ से लेक्ट करके रख सकते हैं ठीक है वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन काफी सरे फ्रेंड से जो कि नया है मुझे मालू में तो इसलिए यह सारे चीज में बता रहा हूं अगर आप आप में से कोई पुराना है आपको अगर लग रहा है उसके लिए में मापी मांगना चाहूंगा थुड़ा सा इस सिसका भी उनको भी थोड़ा सा फाइदा लेने दीजिए कैसे स्टॉक को रिशर्च करते हैं वह भी सीख सकते हैं ठीक है चले सिंपोनी में पोजीशन बना से मुझे लग रहा था कि इस टॉक में बहुत जल्दी हमें एक प्रोफिट देखने को मिल सकते हैं लेकिन क्या करें प्रेंड है कुछ करने ही सकते हैं जहां पर हम अभी अभी तक प्रॉफिट एंट्री किये हैं अगर टाइम करेक्शन आता है तो हम होल्ट करना ही है उसका कुर्व महलूम है काफी सरे चाल करने के बाद में उसका टार्गेट आचिव हो सकता है लगिन टाइम करेक्शन कभी भी हो सकता है ये जब तक फॉन्डमेंटल जब प्रोब्लेम नहीं है तब तक स्टॉक को होलड करके रखेंगी है एड़ प्रोब्लेम नहीं है बिल्कुल जा सकता है जो कि इस लिए आप इस टॉक में अभी भी पोटेंचिल बचा हुआ है जो कि यहां पे अगर शतीस तक रखते हैं तो यहां पर लेकिन विडियो बनाने के बाद में थ्री मॉंथ सो हो भी चुका है लेकिन अभी तक टारगेट आची नहीं वह लेकिन फ्रेंस इसमें होल्ड करना है आपको इसमें सेल मत कीजिए कि अगर अगर अल्टाइम था अगर इसटॉक को अगर आपको ना फिर भी आपको यहां पर पर कंपनी जहां पर काफी सारा स्टॉक भागे जा रहे हैं लेकिन इस टॉक में अभी पॉटेंशल बचा हुआ है वहां पर बढ़ी आसा राली आ सकता है कभी भी ठीक है यहां पर मिसिस वेक्टर को भी आप होल्ड करके चलिए कोई प्रोब्लेम नहीं इसके बारे में काफी सरे आदमी का सवाल है कि आप गलत स्टॉक में आपने एंट्री करा दिया जो कि हम अभी लॉस में फ्रेंट्स में यहीं बताना चाहरा हूं मैं हमेशा इसलिए अगर रहेगा तो आपका कॉंटिटी जितना रहेगा मेरा तो उससे भी बहुत ज़्यादा कॉंटिटी यह लेकिन मुझे कोई प्रोब्लेम नहीं है मैं इस टॉक में बड़े आदमें इंट्री लिए हैं तो उनके भरोसा पर भागे गई इससा कोई रीजन नहीं है जहां यहां पर देख लिए प्रोब्लेम आपको क्या लगता है जहां पर डेट जिरो कर लिया तो आपको क्या लगता है इस टॉक अभी रुके का क्या क्या कोई यह का दा कटर में प्रोफिट कम हो सकता है और दे serv repair टोब्लेम कने और हैं लेकिन सेल्स कोम थोड़ी कम हुआ है जीरो है यहां पर फ्री कंपनी है तो यह स्का मैंब्लेम ने प्रोफिटाबल क्स्का आपको विल्कौम अगर आपको immediately gain अगर आप शोज रहे हैं तो यह stock में यहाँ तक तो बिल्कुल जा सकता है जो कभी भी जा सकता है 35 का जो लेवल है यह बहुत बड़ा support यह support कभी भी stock जा सकता है ठीक है next stock के बार में बात करेंगे जो की petronet लेवल है यह आपको भी मालूम होगा कि काफी दिन से इसी ट्रेड होता है तो यहां पर कि अगर काफी दिन से आप भी देखेंगे तो यह स्टक जो है ना 280 का एक लेवल इसका है बहुत बड़ा यहां पर कि अगर बहुत बड़ा सपोट दो सब्सक्राइब करना करना चाहते हैं तो इस लेवल पर कर सकते हैं जो कि 266 में आप निकलना चाहते हैं तो 66 पर निकल सकते हैं तो 68 पर निकल सकते हैं कोई प्रोब्लेम नहीं है ठीक है यह बड़ी है सब्सक्राइब करेंगे जो कि यह अस्ट्रजनिक फर्मा अगर आपका पॉर्टफोलियो में इसको होल्ड करके चलिए डेट फ्री कंपनी है इसमें कोई प्रोब्लेम भी नहीं है इसका भी हमने कुछ दिन पहले चर्चा किया था डेट फ्री कंपनी है ठीक है तो यहां पर काफी बड़ा करेक्शन हुआ है लेकिन स्टॉक कभी बड़ी ऐसा जॉंप लगा सकता है ठीक अभ कर सकते हैं ठीक है लेकिन डिटेल आलना देखेंगे तो बहुत बहतरीन रहेगा आपको बड़ी ऐसा मिल सकता है वहां से क्योंकि यहां पर काफी सारा स्टॉक का मैं कवर कर रहा हूं यहां पर डिटेल नहीं बता सकता काफी लेट हो जाएगा फ्रेंट्स आप मैं से काफी करके निकल जाओंगा ठीक है अगर आपके पॉर्टफोलिय में तो होल्ड करके चलिए बड़ी ऐसा स्टॉक है ठीक है 2600 लेकि 2650 का रेंज पर कर सकते हैं नेक्स टॉक के बारें बात करेंगे जो की पीजिए चले काफी दिन से यह स्टॉक में भी चल रहा है ठीक है इस ले तो इसमें बने रहे यह 5164 पर अभी चल रहा है अभी आपको इंटरी करना है तो भी कर सकते हैं कोई प्रोब्लेम नहीं है आप बोलेंगे कोई एक क्वाटर का रेजल्ट खराप है फ्रेंट्स जब स्टॉक जब कंपनी इतना पुराना कंपनी ऐसा थोड़ी है कि यह क्व क्या इतना जल्दी यह हो जाएगा इसा नहीं होता है फ्रेंट्स जब स्टॉक में कभी एंट्री लिये हैं तो यह सा एक क्वाटर का रेजल्ट हम देखके बिल्कुल स्टॉक को इग्नोर नहीं कर सकते हैं ठीक है आप बने रहेंगे तो मार्केर से पैसे कमाएंगे ठीक है विशेट कर लिए जो कि हमने वीडियो बना कर आपको बताया हुआ है क्या यहां पर बताया था कि यहां पर पैटन तो इसका टार्गेट बहुत अपर तक है तो इस ट्रप्र बने रहें एक साइड में एक सेड़ में कोई प्रोब्लेम नहीं है नेक्स टाक के बारें बात कर होगा लेकिन फिर भी आपने एंट्री नहीं किया अगर आपके पास में इस टॉक है तो होल्ड करके चलिए इफ्रेंस यह जो है ना यह लेवल कभी भी इस टॉक दिखा सकता है जो कि 423 का लेवल है 423 लेवल तक बिल्कुल जा सकता है ठीक है आप लॉस में सेल मत किजिए तो यह स्टॉक में अगर आपका पोजिशन है यहां तक बिल्कुल जा सकता है आपको अच्छा सब यहां पर यहां पर बनाया थे ठीक है यहां पर इस लेवल पर हमने वीडियो बना के आपको बताया था यहां से आपको कितना परसेंटेश का देख लिए जो कि 38-39 परसेंट अब बादाश पंध्यूमर में आपका होल्डिंग है तो आप बिल्कुल अभी मुझे मालूम है आप डर से अभी सोच रहें कि स्टॉक से निकल जाएंगे फ्रेंट्स आप मत निकलिए तो यहां तक आप बिल्कुल रखिए इस टॉक को ठीक है आपको यह करके अच्छा सा गेन भी लिया हूं दिखिए हमेसा तूहंडेड दे मुवी एवरेज को रिस्पेक करता है इस टॉक हमेसा हमेसा ठीक है अभी यहां पर लगाएगा ठीक है थोड़ा सा इंटेजर किजी यहां पर आल टाइम हाई जब लगाएगा उसी टाइम पर पौटफोलिय में अपना पौटफोलिय में टॉक रखे हैं एक बहुत बाएग ने तो बता है इसमें 30 लग करने के लिए आप डार लगता एंटीक ब्लासा इंवेस्टमेंट मत किजिए कभी एक स्टाइक में अपना पोटफोलियों का फाइव परसेंटेज तक आप इनवे रहेगा कि अभी इसमें पोजिशन अगर बने हुए तो बने रही है आपको बड़ी असा यहां पे प्रफिट मिल सकता है ठीक है अल टाइम हाई तक अगर यहां पर देखेंगे ना तो में में यहां पर निकलने वाला हूं ठीक है यहां पर 62 तक आपको यह प्राइस बिल्कु जहां पर 100% का गेन का आप उमीद रखते हैं वहां पर एक साल से देर साल दो साल भी लग सकता है ठीक है आपको यह स्टॉक में इतना सा बड़ा सा पोटेंशियाल है नेक्स टॉक के बारें बात करेंगे जो कि भी गाड़ है कि मुझे मालूम है भी भी गाड़ में बहुत स सा प्राइस मिल सकता है ठीक है आपको जब वह प्राइस मिलेगा तो उस टाइम पर निकलिएगा इमीडियेटली आप मत निकलिए इस टॉक में ठीक है तो आपको जो आपको जो इसमें जो टार्गेट रखना है मैं आपको एक टार्गेट बतायता है आपको अगर इस टॉक करना है तो इस लेवल पर निकल सकते हैं ठीक है यहां पर अगर आपको निकलना है तो यह लेवल पर बिल्कुल निकल सकते हैं ठीक है यह लेवल के ओपर बिल्कुल इंतिजार किजिए आप कि यहां पर 355 लेवल तक जरूर जार सकता है तो अगर आपको प्रफिट बुकिंग करना है 355 के पास में प्रफिट बुकिंग कर लिजेगा वी गाड से ठीक है नेक्स टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि क्यास्ट्रल के बारे मैंने बहुत बार आप से बात भी किया हूँ क्यास्ट्र में अगर आपका होल्डिंग है फ्रेंड से बिल्कुल इंतेजार किजिए आपको शॉट्टर में यह टार्गेट बिल्कुल दिख सकता है जो कि 154 का लेवल पे आप प्रॉफिट वोकिंग करके चल सकते हैं कंपनी में कोई प्रोब्लेम नहीं है अब थोड़ा सा यहां पर इस सब्सक्राइब करना है इक दो कटर वैसे चलता है तो हमें डर्ने का कोई रीजन होल्डिंग करना ही है नेक्स्ट के बारे बात करेंगे जो कि आभंती फिट्स है और अगर सबको मालूम है किसी को मुझे को है एक बार रिटन जरूर देख लिए जो कि अभी 54 परसेंटेज का रिटन दिया इस टॉक ने अगर आप इसका चार्ट देखेंगे ना बिल्कुल मज़ा आ जाएगा इस चार्ट में देखिए तो जहां पे 2006 का प्राइस अगर देखेंगे 2005 का प्राइस थ्री पॉइंट सेवन रुपीज के पास में इस ट्रेड हो रहा था अभी देखिए अभी 559 के पास में चल रहा है तो उसी साब से देखिए कितना परसेंटेज का रिटन दिया है यहां पे ठीक है ना यह स्टॉक ने 150 एक्स टूंडड एक स्टॉक ने स्टॉक ने तो यह किसी सेल किया तो कितना बड़ा सा रिटन यहां पर कमाया होगा लेकिन यहां पर यह रोड़ाल बन चुका होगा लेकिन यहां पर काफी सारा फ्रेंट के अपको बिल्कुल सेल नहीं करना है ठीक है इस टॉक को होड़ किजिए आपको यह प्राइस जरूर देखने को मिलेगा जो कि यह support भी तूट चुका है उसकी बाद में भी आपका मन में सवाल होगा कि यह stock कहां तक जा सकता है फ्रेंट्स अगर जाना हो तो stock यहां तक बिल्कुल आ सकता है यहां तक लेकिन मुझे लगता नहीं यहां तक आएगा अगर आ भी गया तो आपके लिए और एक opportunity बनके आता है यह stock इधर से buy करने का ठीक है तो all time high तक रखने का यहां तक यहां से buy करेंगे ठीक है अगर यहां से buy करके आप चलेंगे अगर यहां तक भी hold करेंगे तो यहां पर 80% का gain मिल सकता है 97 का आपका target है नोट करके चलिए आप उससे पहले निकलने का नहीं है फ्रेंज मारसन फर सर्मा है हुड को है से बहुत सरा स्टॉक है जो कि हमारा portfolio में है आपको hold करना है ठीक है आप बोलेंगे आपने डावलत investment के बारे में बताया नहीं काफी सरा स्टॉक हमने क्या बताना है जहां पर इंट्री लिए मैं तो बोलता हूं लॉस में सेल करना ही नहीं है मुझे अग कि यहां पर दिखिए यहां पर जो हमने बीस बारे में बात किया फिर से आप एक बार देख सकते हैं यह स्टॉक के बारे में बात किया तो इसी साब से आपका portfolio में है तो कौन से लेवल पर निकलना है वीडियो देखके उसी साब से analysis भी एक बार जरूर देख लिए ठीक है अगर आपका portfolio में इस टॉक है बिंदा सोल करके चलिए और सबका analysis वीडियो चैनल पर है आप जरूर जाके देख सकते हैं वीडियो से अगर आपको कुछ भी सिखने को मिला अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक किजिए आपका एक लाइक मे वीडियो को जरूर फरवर्ड किजिए फ्रेंस के साथ में अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए और आपका कॉमेंट भी मुझे बहुत इंतिकार रहता है आप कॉमेंट सेक्चन में जरूर कुमेंट किजिए आपको किस टाइप का वीडियो चाहि